एवरीवन, आज हम लोग kidney stone के बारे में बात करने वाले हैं। kidney stone को ही हम क्या बोलते हैं? Renal stone. क्या हो गया ये? Renal stone. इसी को हम नेफ्रोलिथियासिस भी बोलते हैं। तो हम यहाँ पे देखते हैं, किडनी का डायग्राम बना लेते हैं सबसे पहले तो। ये हमारी किडनी हो गई, ये यूरेटर हो गया, ये यूरिनरी ब्लैडर हो गया, ये यूरेथ्रा हो गया। तो हम यहाँ पे क्या बात करने वाले हैं? किडनी में स्टोन की। ये किडनी है, अगर यहाँ पे स्टोन हो जाता है तो हम इसको क्या बोलेंगे? रीनल स्टोन या फिर नेफ्रोलिथियासिस या फिर kidney stone. तो नेफ्रोलिथियासिस का मतलब क्या हो जाता है? ये नेफ्रॉन हो गई जो कि किडनी की बेसिक यूनिट होती है, नेफ्रॉन। लीथ मीन्स स्टोन हो गया, एसिस मीन्स फॉर्मेशन, मतलब नेफ्रॉन में स्टोन का फॉर्मेशन होना अगर हम देखें तो। उसके बाद अगर ये जो हमारी यूरेटर है, अगर यहाँ पे अगर हमें स्टोन देखने को मिलता है तब हम क्या बोलेंगे? ये यूरेटर है, यहाँ पे अगर स्टोन फॉर्म हो गया है तो हम इसे बोलेंगे यूरेट्रोलिथियासिस, यूरेट्रोलिथियासिस। तो इससे तो आपको समझ में आ गया होगा कि लिथियासिस जहां पे भी है वहां पे कहीं ना कहीं स्टोन है। लीथ मीन्स हमारा स्टोन हो जाता है और एसिस मतलब फॉर्मेशन, और यूरेट्रो है मतलब यूरेटर में स्टोन का फॉर्मेशन हो जाना। अब हम यूरिनरी ब्लैडर की बात करते हैं। अगर किसी पर्सन में यूरिनरी ब्लैडर का स्टोन हो जाए तो हम उसे क्या बोलेंगे? सिस्टोलिथियासिस। सिस्ट को हम ब्लैडर के लिए यूज करते हैं, तो यहाँ पे सिस्ट मीन्स ब्लैडर हो गया, लीथ मीन्स स्टोन, एसिस मतलब फॉर्मेशन, मतलब ब्लैडर में स्टोन का फॉर्मेशन हो जाना। तो हम इसके रिस्क फैक्टर की बात करते हैं कि किन लोगों में किडनी स्टोन्स होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं या ऐसा क्या फैक्टर है जिसकी वजह से हमें स्टोन देखने को मिलते हैं। तो हम बात करते हैं यहाँ पे। तो सबसे पहले हमें जेनेटिक फैक्टर देखने को मिल सकता है कि अगर पर्सन में पॉजिटिव फैमिली हिस्ट्री देखने को मिल रही है कि मदर को है, उसकी भी मम्मी की मम्मी को भी है, तो भी कहीं ना कहीं एक रीजन हो सकता है। दूसरा हम बात करते हैं इन्वायरमेंटल फैक्टर, मतलब पर्सन कुछ ऐसा खा रहा है जिस जो कि स्टोन के लिए रिस्पॉन्सिबल है।
इन्वायरमेंटल फैक्टर हो गया। तीसरा हम बात करते हैं, पर्सन में जो यूरिन है, उसमें कहीं ना कहीं कैल्शियम का डिपोजिशन बढ़ रहा है। कैल्शियम यूरिन में कहीं ना कहीं ज़्यादा देखने को मिल रही है, उसका कोई भी रीजन हो सकता है। पर्सन कुछ ऐसा फ़ूड लेता हो जिसमें कैल्शियम ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है, या फिर वो कैल्शियम सप्लीमेंट ले रहा हो, कैल्शियम के टैबलेट्स ले रहा हो, एनिमल प्रोटीन बहुत ज़्यादा खाता हो, पालक खाता हो, टमाटर का यूज़ बहुत ज़्यादा करता हो, तो ऐसे लोगों में भी स्टोन के चांसेस ज़्यादा देखने को मिलते हैं। फिर या तो पर्सन को हाइपर पैराथायरॉयडिज्म है, पीटीएच जो है, पैराथायराइड हार्मोन जो है वो अगर बढ़ा हुआ है तब भी हमें देखने को मिल सकता है। ब्लड में कैल्शियम क्या हो रहा है यहाँ पे बढ़ रहा है, तो उसकी वजह से कहीं ना कहीं हमें स्टोन देखने को मिल सकता है। और एक रीजन हो सकता है, कई पर्सन होते हैं जो कि पानी बिल्कुल नहीं पीते, तो डिहाइड्रेशन या लैक ऑफ वाटर इंटेक भी हम बोल सकते हैं। जो लोग पानी का यूज कम करते हैं, कम पानी पीते हैं, उन लोगों में भी किडनी स्टोन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और जो लोग बहुत ज़्यादा एनिमल प्रोटीन का यूज करते हैं, बहुत ज़्यादा मांस खाते हैं, उन लोगों को भी स्टोन होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं as compare to vegetarians. Non vegetarians जो हैं उनमें ज़्यादा चांसेस हैं एज कंपेयर टू वेजिटेरियंस। और एक फैक्टर हो गया अपना ओबेसिटी, मतलब मोटापा। मोटापा आप देख रहे होंगे हर जगह ही हमें मिल जाता है, तो आप वर्कआउट कीजिए एंड मोटापा तो बिल्कुल मत होने दीजिए। अब हम बात करते हैं इसके टाइप की कि यहाँ पे हमें किस किस टाइप का स्टोन देखने को मिल सकता है। तो सबसे फर्स्ट तो हम बात करते हैं, सबसे कॉमन कौन सा है, कैल्शियम ऑक्सलेट। मतलब कहीं ना कहीं कैल्शियम ऑक्सलेट की वजह से होने वाला स्टोन अस्सी परसेंट केसेस में हमें इसी की वजह से स्टोन देखने को मिलते हैं। यहाँ पे क्या होता है, पर्सन का पीएच जो होता है ना वो कम हो जाता है, तो पीएच कम हो रहा है तो यूरिन जो है ना एसिडिक हो रहा है उसकी वजह से। और यहाँ पे स्टोन का कलर क्या हो जाएगा, ब्लैक देखने को मिलेगा या फिर डार्क ब्राउन। और ये यूएसजी जब करेंगे तो स्टोन रेडियो ओपेक होगा। मीन्स क्या हो गया, ओपेक जहां भी होता है मतलब ये हमें स्टोन दिखाई देता है, ठीक है। हम अब हम दूसरे टाइप की बात करते हैं, कैल्शियम फॉस्फेट। कैल्शियम फॉस्फेट, इसके स्टोन हमें पाँच से दस परसेंट केसेस में देखने को मिलते हैं कि कैल्शियम फॉस्फेट की वजह से स्टोन हुआ है। यहाँ पे पीएच की वैल्यू बढ़ती है तो मतलब यूरिन क्या होगा हमारा, एल्कलाइन होगा। यही कम हो रहा था तो क्या हो रहा था, एसिडिक हो रहा था, तो यहाँ पे यूरिन एल्कलाइन हो गया। स्टोन का कलर यहाँ पे डर्टी वाइट होगा और ये भी रेडियो ओपेक होगा, मतलब ये हमें दिखाई देगा, ठीक है। अब हम नेक्स्ट वेरिएंट की बात करते हैं, स्ट्रोवेट या ट्रिपल फॉस्फेट स्टोन भी हम इसे बोलते हैं, ट्रिपल फॉस्फेट स्टोन। तो यहाँ पे क्या होता है, ट्रिपल फॉस्फेट है मतलब तीन चीजों से मिलके बना हुआ है ये स्टोन। यहाँ पे अमोनियम, मैग्नीशियम और फॉस्फेट, ये तीन चीजों से मिलके बना हुआ है ये स्टोन। तो इसका जो स्ट्रोवेट या ट्रिपल फॉस्फेट स्टोन जिसे हम बोल रहे हैं, मेन कारण जो होता है ना, इन्फेक्शन होता है। ये कहीं ना कहीं इन्फेक्शन की वजह से स्टोन हमें देखने को मिलता है। ये स्टोन हमें 10 से 15% केसेस में देखने को मिलता है। इसके बाद ये डर्टी वाइट कलर का होता है और ये भी ओपेक होता है रेडियो, मतलब आंखों से दिखाई देता है। अब हम यूरिक एसिड स्टोन हो गया चौथा टाइप में हमारा, यूरिक एसिड स्टोन। तो यूरिक एसिड स्टोन जो है ना, हमें 5 से 10% केसेस में देखने को मिलता है यूरिक एसिड स्टोन। उसके बाद यहाँ पे जो है पीएच भी कहीं ना कहीं परसिस्टेंटली कम होता जाएगा, तो यूरिन क्या हो गया हमारा, एसिडिक हो जाएगा यहाँ पे भी। और इसका कलर जो है येलो रेडिश ब्राउन होगा, येलो रेडिश ब्राउन, और ये रेडियो लूसेंट होगा। लूसेंट आ गया मतलब क्या होगा, ये हमें दिखाई नहीं देगा, ठीक है, रेडियो लूसेंट। अब हम पांचवें टाइप की बात करते हैं, जेंथीन स्टोन, जो कि एक्सट्रीमली रेयर वेराइटी का होता है। ये हमें इजली देखने को नहीं मिलता है, 1 से 2% केसेस ही इसके होते हैं। इसका कलर्स होता है ब्रिक रेड होता है, जो ईंट का कलर होता है ना, वैसा कलर देखने को मिलता है, और ये भी रेडियो लूसेंट होता है। अब हम छठवें टाइप की बात कर लेते हैं, सिस्टिक स्टोन। तो यहाँ पे क्या होता है, ये भी रेयर वेराइटी है, 1 से 2% केसेस में देखने को मिलता है, और ये जेनेटिक डिसऑर्डर होता है, ठीक है। इसका कलर जो होता है पिंक कलर का होता है या फिर येलो कलर का, पिंक कलर या येलो, और ये रेडियो ओपेक होता है, रेडियो ओपेक। अब हम इसका क्विक रिवीजन कर लेते हैं। ये कितने टाइप पढ़े हमने, 6 टाइप पढ़े। सबसे पहले पढ़ा मोस्ट कॉमन होता है कैल्शियम ऑक्सलेट, 80% केसेस होते हैं। यहाँ पे पीएच कम हो रहा है तो यूरिन एसिड में कन्वर्ट होता जाएगा, यूरिन एसिडिक हो जाएगा। इसका कलर ब्लैक होगा या तो डार्क ब्राउन होगा और ये ओपेक होगा। ओपेक के हमने 4 पढ़े, कैल्शियम ऑक्सलेट भी ओपेक है, कैल्शियम फॉस्फेट भी ओपेक है, स्ट्रूवेट या ट्रिपल फॉस्फेट स्टोन भी ओपेक है, फिर सिस्टिक स्टोन भी क्या है, ओपेक है। वहीं हम लूसेंट की बात करते हैं कि हमें आंखों से नहीं दिखाई देता है यूएसजी में, तो यूरिक एसिड स्टोन हो गया और जेंथीन स्टोन हो गया। ये दोनों क्या है, रेडियो लूसेंट है। अब हम रेयर वेराइटी बात कर लेते हैं, तो जेंथीन स्टोन जो है ये रेयर होता है और जेनेटिक्स रिलेटेड होता है सिस्टीन स्टोन, ये भी बहुत ज़्यादा रेयर वेराइटी है। हम क्लिनिकल फीचर्स की बात करते हैं तो इसमें सबसे पहले क्या देखने को मिलेगा, फ्लैंक रीजन में पेन देखने को मिलेगा। फ्लैंक रीजन का जो पेन होगा ना वो शिफ्ट होता है कहाँ तक, हमारा ग्रो इन, ये जो हमारा जेनाइटल पार्ट्स होते हैं या तो फिर इनर थाई। उसके बाद यूरिनरी अर्जेंसी देखने को मिलेगी, पर्सन को बार बार यूरिन पास आउट करने की इच्छा होगी। हीमेचूरिया देखने को मिलेगा, मीन्स क्या हो गया, हीमेचूरिया, हीम मतलब क्या हो जाता है, ब्लड, एंड यूरिया मतलब यूरिन में कहीं ना कहीं हमें ब्लड देखने को मिलेगा। उसके बाद पर्सन में नोजिया एंड वोमिटिंग देखने को मिल सकती है। पर्सन में पेन की वजह से बहुत ज़्यादा रेस्टलेसनेस देखने को मिलेगी, बहुत ज़्यादा स्वेटिंग भी हो सकती है। अब हम इसके इन्वेस्टिगेशन की बात करते हैं कि हम कौन-कौन से इन्वेस्टिगेशन करा सकते हैं। इन्वेस्टिगेशन तो यहाँ पे हम सबसे पहले तो यूरिन आरएम करा लेंगे, आरएम मतलब यूरिन रूटीन एंड माइक्रोस्कोपी। तो यहाँ पे हमें पस सेल देखने को मिल सकते हैं, आरबीसी देखने को मिल सकते हैं, डब्ल्यूबीसी देखने को मिल सकता है, पीएच में डिस्टर्बेंस देखने को मिल सकता है। अब हम यूएसजी करा लेंगे। यूएसजी जो है या तो हम पूरे एब्डोमेन का कराएंगे, होल एब्डोमेन, या फिर हम के U B, के यू बी मतलब क्या हो गया, किडनी, यूरेटर एंड ब्लैडर। उसके बाद हम पर्सन में सिटी स्कैन करा लेंगे। और जो रेडियो लूसेंट होते हैं जो हमें दिखाई नहीं देते उनके लिए हम इंट्रावेनस पाइलोग्राम करवा लेंगे, ठीक है। अब हम इसके treatment की बात करते हैं कि हम कौन-कौन सा treatment कर सकते हैं पर्सन में। तो सबसे पहले तो हम एनसेड देंगे, एनसेड्स। और अगर पर्सन का जो स्टोन है अंडर पाँच एम एम का स्टोन है तो हम इसको वाटर इनटेक के लिए बोलेंगे कि बहुत ज़्यादा पानी पिए तो ये यूरिन के थ्रू ऑटोमेटिक ही बाहर निकल जाएगा, ठीक है। तो हम इसमें जनरल मैनेजमेंट में भी हम पर्सन को सजेस्ट करेंगे कि पानी इसमें ज़्यादा पीना है पर्सन को। उसके बाद हम कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स देंगे, कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स, और लास्ट में हम सर्जरी कराएंगे। सर्जरी में भी हम लेजर सर्जरी करा सकते हैं।
लैप्रोटोमी करा सकते हैं। उसके बाद ई एस डब्ल्यू एल मतलब क्या हो गया, extra corporeal shock wave lithotripsy, ठीक है। आई होप ये वीडियो आपके लिए यूजफुल होगी एंड आपको पसंद आई होगी। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you for watching.